Hello everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब एकदम अच्छे होंगे। तो गाइज़ हमने सोचा चलो आज का ब्लॉग आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। आप लोग पूछ रहे थे ना कि भाभी आप कहाँ जा रही हो, you know मैं जा रही हूँ मुंबई। चलो आपको बता देती हूँ। और देवरानी जी भी साथ में हैं, देवर जी भी हैं। एंड आपको आगे वीडियो में देखने को मिलेगा कि कौन-कौन मेरे साथ जा रहा है अभी। तो ये देखो रास्ते का व्यू, ये है गोमती नदी जो कि हमारे जब ससुराल से निकलते हैं ना तो ये पड़ता है। एंड ये आप देख सकते हो हमारी फैमिली, बीच वाले देवर जी हैं, देवरानी जी हैं एंड मेरे दोनों बच्चे और हम। तो ये रास्ते का व्यू है, आप देख सकते हो। पता है जब हम लोग घर से निकल रहे थे इतनी तेज़ बारिश हो रही थी गाइस, हम आपसे क्या बताएं। तो ये देखो अभी जस्ट हम पहुंच चुके हैं Dhakhwa, you know Dhakhwa, where is Dhakhwa? Dhakhwa हमारे घर से काफ़ी दूर पड़ता है। ये देखो तो हम यहाँ पे पहुँच गए हैं, आप लोग देख सकते हो। तो चलो अब हम यहाँ से बस पकड़ते हैं because हमें जाना है लखनऊ। तो आप लोग देख सकते हो हम लोग जनरथ में बैठ चुके हैं। और मौसम चलो आपको दिखाते हैं। कहते हैं ना आज मौसम बड़ा बेईमान है, तो कुछ मौसम ऐसे ही है सुहाना सा। तो ये देखो हमारे पति देव जी एंड मी प्रणु, आप लोग देख ही सकते हो। अच्छा हाँ, हमने आपसे कई बार पूछा, आप लोग बताते नहीं हो मेरे बच्चे आप लोगों को कैसे लगते हैं। दोनों मेरे दो बच्चे हैं, प्रणु एंड vaishnavi, आप लोगों ने देखा ही होगा ब्लॉग में। एंड ये देखो मौसम देख रहे हो कैसे हुआ है। तो ये देखो गाइस कितना प्यारा लग रहा है ना। वैसे हम रेनी सीजन अच्छा लगता है, कहीं आते जाते टाइम जब बारिश होती तो और मज़ा आता है। ये देखो कदम, अब कदम कदम जो भी बोलते हो, लेकिन हम लोग कदम बोलते हैं। कदम इसे खाने में बहुत अच्छा लगता है, देखने में बहुत प्यारा लग रहा था, ऐसे लग रहा है जैसे बहुत सारे बॉल्स लटक रहे हों <laughs> देखने में। तो ये देखो मंकी, अच्छा लग रहा है ना। पता है यहाँ पे बस स्टॉप हो गई थी। यहाँ पे मंकी को ये लोग जो ड्राइवर लोग होते हैं ना, बिस्किट वगैरह देते हैं रास्ते में खाने के लिए, तो हमने थोड़ा सा रिकॉर्ड कर लिया था because अच्छा लग रहा था। <laughs> तो ये देखो हम लोग पहुँच गए हैं लखनऊ के करीब, एकदम मीन्स लखनऊ सिटी में अब हम लोग इंटर कर चुके हैं, आप लोग देख सकते हो। चलो हम आपको दिखाते हैं। ये देखो लखनऊ आ गए हम लोग, बहुत ही प्यारा व्यू है ना। आप लोग बताना कमेंट सेक्शन में टाइप करके आप लोगों को कैसे लगा। हमें ये व्यू ना बहुत अच्छा लग रहा था जब हम यहाँ पर आए तो मुझे बहुत पसंद था, बट एक ही प्रॉब्लम थी कि जो फाउंटेन था वो चालू नहीं था। <laughs> इसके बाद हम लोग पहुँच गए लखनऊ स्टेशन। ये तो देख के आप गेस लगा ही लिए होंगे।
तो गाइज अभी ये जा रही अपने मायके और हमारा इनका ये आखिरी ब्लॉग है। इसके बाद जब ये आएंगी रिटर्न तब मुलाकात होगी, दोबारा मुलाकात होगी। क्यों जा रही मायके ना आपने, बता दो सबको।
जी भाभी। हाँ, अभी मैं मायके जा रही हूँ, आने के बाद अब आप सबसे मुलाकात होगी।
ऊपर उठा थोड़ा। तो यहाँ पे हम बच्चे और हमारी देवरानी जी सब लोग पिक निकलवा रहे थे। तो उन्होंने कहा, बच्चों ने कहा मम्मी एक वीडियो बनाओ हमारे चाची के साथ। हमने कहा चलो ठीक है भाई बना लेते हैं। एंड यहाँ पे देखो हमारे ये दोनों देवर हैं। तो बस हम लोग स्टेशन के अंदर पहुँच गए हैं और यहीं पे बैठ के वेट कर रहे हैं बिकॉज़ हमारी जो ट्रेन है वो नाइट में है करीब ग्यारह बजे की। तो हम लोग बहुत जल्द पहुँच गए थे। प्लान कुछ ऐसा था ना कि हम लोग लखनऊ जो घूमना चाहते थे। तो ये देखो चारबाग स्टेशन है ये, सॉरी चारबाग बस अड्डा है ये ना यहाँ पे। तो बस इसी के जस्ट बगल में लखनऊ स्टेशन है। तो वहाँ पे एक मंदिर भी था। हम लोग थोड़ा सा जब बाहर निकले तो ये मंदिर जो था हमें बहुत अच्छा लगा। तो हमने सोचा चलो माता रानी का दर्शन भी कर लेती हूँ जब यहाँ पे आ ही गए हैं हम लोग। तो ये देखो, चलो आप लोग भी दर्शन कर लीजिए एंड माता रानी की जय भी बोल दीजिए। तो हम भी बोल देते हैं माता रानी की जय। तो ये देखो राम लक्ष्मण और सीता मैया जी हैं, यानी कि माता जी। और यहाँ पे ये देख सकते हो द्वारपाल खड़े हैं बिकॉज इस साइड ना शंकर भगवान का मंदिर था, तो कुछ इस टाइप से बना था। तो अंदर से जाके हम रिकॉर्ड नहीं कर पाए थे, इतना सा क्लिप थी मेरे पास, तो हमने सोचा चलो शेयर कर देती हूँ आप लोगों के साथ। तो ये देखो इस टाइम आप देख ही सकते हो कितनी ज़्यादा यहाँ पे भीड़ है ना, पब्लिक बहुत ज़्यादा है, आप देख ही सकते हो। चलो आप लोग वीडियो को एंजॉय कीजिए गाइस, हम आपसे मिलते हैं थोड़ी देर बाद। <laughs> अच्छा, यहाँ पे ना एक ऐसा प्लेस था, यहाँ पे हम और मेरी देवरानी जी गए थे घूमने। तो यहाँ पे जब हम लोगों ने देखा बैकग्राउंड ना काफ़ी अच्छा लगा। तो हम वो बोली भी चलो एक पिक क्लिक करवा लिया जाए।
भाभी
तो हमने कहा चलो भाई, तो वहाँ से भी हम लोगों ने एक पिक ले लिया था। और हम लोग जा रहे हैं ट्रेन में बैठने बिकॉज़ हमारी ट्रेन अब रेडी हो गई है निकलने के लिए यहाँ से।
अब।
तो ये देखो लखनऊ स्टेशन का व्यू नाइट में ना कुछ इस टाइप से था प्लेटफॉर्म का, मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। ऐसे वेडिंग में होता है ना ऐसे डेकोरेट, तो डेकोरेशन कुछ इस टाइप से जब होता है बहुत अच्छा लगता है। तो वैसे मुझे लग रहा था, ये देखो vaishnavi <laughs> बहुत प्यारी लग रही है ना मेरी बेटी, मुझे बहुत अच्छी लगती है सच में गाइस। वैसे बच्चे चाहे जिसके भी हों, सबके बच्चे क्यूट होते हैं, अच्छे लगते हैं, है ना। तो ये देखो ट्रेन खड़ी है दोनों साइड से। तो चलो अब हम अब बैठ जाते हैं अपनी सीट पे, फिर आप लोगों से मिलते हैं।
तो गाइस देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा रात हो चुकी है, करीब ग्यारह बज चुके हैं और हमारी ट्रेन यहाँ से निकल चुकी है। तो ये vaishnavi के चाचू हैं, ये देखो खेल रही हैं इनके पास, और प्रणु जो है अपनी चाची के पास खेल रहे हैं, ये देखो। तो कैसा लगा आज का ब्लॉग बताना ज़रूर कमेंट सेक्शन में टाइप करके। आई होप पसंद ज़रूर आया होगा। अगर मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे, पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें गाइस। तो आज के लिए बस इतना ही, और हाँ, आप लोगों के प्यार और सपोर्ट के लिए मेनी मेनी थैंक्स गाइस। सच में आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा मुझे सपोर्ट किया एंड आप अच्छे अच्छे जब कमेंट करते हो ना तो मैं भी पढ़ के काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट हो जाती हूँ। तो चलो मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट ब्लॉग में। आप लोग अपना ख्याल रखना। Bye guys.